लेटेस्ट और ताज़ा खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और तुरंत नए वीडियो की जानकारी के लिए बेल आइकन भी दबा लीजिए। दोस्तों, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और Bihar समेत 16 राज्यों में अगले दो दिन तक भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना है। तटीय राज्यों के मछुआरों, खासकर अरब सागर की ओर जाने वाले मछुआरों को उधर न जाने की चेतावनी जारी की गई है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण ने मीडिया एनडीएमए को जानकारी देते हुए कहा कि अगले दो दिन तक बंगाल की खाड़ी समेत देश के 16 राज्यों में अगले दो दिन भयंकर बारिश होने की संभावना है। वहीं देश के कुछ स्थानों जैसे उत्तराखंड में रेड अलर्ट जारी किया गया है। सोमवार को उत्तराखंड में भयानक बारिश होने की आशंका जताई गई है। एनडीएमए ने जिन 16 राज्यों में अगले दो दिन तक भयंकर बारिश की चेतावनी जारी की है, उनमें उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, Bihar, पश्चिम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, तटीय आंध्र प्रदेश, तटीय कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल हैं। भारी बारिश और बाढ़ के कारण सात राज्यों में इस मानसून सीजन में अभी तक 718 लोगों की जान जा चुकी है। गृह मंत्रालय के national emergency response centre NERC के मुताबिक अब तक उत्तर प्रदेश में एक सौ इकहत्तर लोगों ने अपनी जान गंवाई है। पश्चिम बंगाल में 170 लोगों की मौत हुई है, जबकि 178 लोग केरल में मारे गए हैं और एक सौ उनतालीस लोगों की महाराष्ट्र में मौत हो गई। दोस्तों, देश, दुनिया और मौसम संबंधी जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।